आज साइंस क्लास में हम एक important topic sign convention for spherical mirror, गोली दर्पणों के लिए चिन्ह परिपाटी को डिस्कस करने जा रहे हैं। ये टॉपिक न्यूमेरिकल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं sign convention for spherical mirror. देखिए, आपको एक रोड दिख रही होगी और इस रोड में लगे हुए इन सिग्नल्स के बारे में तो आप जानते ही होंगे। ये जो सिग्नल हैं इनकी एक परंपरा है। अगर रेड लाइट ग्लो हो जाए तो हम रुक जाते हैं, अगर येलो लाइट ग्लो हो तो हम वेट करते हैं, और अगर ग्रीन लाइट ग्लो हो तो हम चलने लग जाते हैं। तो ये एक परंपरा है सिग्नल की, और ये परंपरा क्यों बनाई गई है? ताकि रोड में ट्रैफिक प्रॉपरली चलता रहे। जैसे एक और परंपरा है कि हम लेफ्ट हैंड साइड में चलते हैं रोड में। तो ये सब परंपराएं हैं ताकि रोड में ट्रैफिक प्रॉपरली चलता रहे। कुछ ऐसी ही परंपराएं हैं फिजिक्स में भी, जिससे फिजिक्स को आसान बनाया जा सके। और अगर हम मिरर की बात करें तो वहां कुछ चिन्हों की परंपरा है, और जिसे कहते हैं हम sign convention, चिन्ह परिपाटी। जैसे रोड में चलने के लिए हमने कुछ परंपरा बना दी, ठीक उसी प्रकार मिरर से दूरियां नापने के लिए हमने एक परिपाटी, एक परंपरा बना दी, चिन्हों की परंपरा। अभी कौन-कौन से चिन्ह हो सकते हैं जिन्हें हम sign convention में लेंगे? ये चिन्ह हैं पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव। तो हम कह सकते हैं sign convention है दर्पण से, मिरर से दूरियां नापने के लिए पॉजिटिव तथा नेगेटिव चिन्ह का प्रयोग करना sign convention कहलाता है। तो हम कह, कहेंगे कि sign convention में हम यूज करते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव साइन का डिस्टेंस को मेजर करने के लिए फ्रॉम द मिरर। अब इसको और क्लियरली समझने के लिए हम एक मिरर को ड्रॉ करते हैं। और देखिए ये कौन सा मिरर ड्रॉ किया हमने, ये किया हमने कॉन्केव मिरर। इसके बारे में तो आप पढ़ चुके हैं। ये कॉन्केव मिरर है क्योंकि इसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस देखिए अंदर की ओर को एक केव बना रही है, इसलिए ये बन गया कॉन्केव मिरर। ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस, और ये यहां पे देखिए ये है इसका पोल जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ठीक बीच में है और ये यहाँ पे फोकस। अब देखिए इसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस किस ओर को दिख रही है आपको, ये है लेफ्ट हैंड साइड को, और रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ठीक पीछे जहाँ पॉलिश लगा हुआ है वो है अभी और राइट हैंड साइड को। अब देखिए मैं इसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस के अगर आगे कोई ऑब्जेक्ट रखूँगा तभी इसमें कोई प्रतिबिंब बन सकता है, पीछे अगर रख दें तब तो नहीं बनेगा ना। तो हमने एक ऑब्जेक्ट को रख दिया है इसके आगे, देखिए दिख रहा है आपको ऑब्जेक्ट इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के आगे। अब इसकी एक इमेज बन रही है, देखिए इमेज भी बन गई। इमेज अभी कहाँ बनी है, आपने ये सब कुछ पढ़ा हुआ है, ये बनी है उसी ओर जिस ओर हमने ऑब्जेक्ट रखा है। तो हम कह सकते हैं ये जो इमेज बनी है ये अभी बन रही है रियल इमेज, और ये भी किस साइड बनी है, देखिए लेफ्ट हैंड साइड को। तो sign convention का जो फर्स्ट लॉ है वो ये बताता है कि हमें दर्पण से, मिरर से जितनी भी दूरियाँ नापनी होंगी उन दूरियों को हम मेजर करेंगे पोल से, यानी कि पोल से फोकस की दूरी हम कहेंगे, या हम कह सकते हैं पोल से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस या पोल से इमेज की डिस्टेंस। तो फर्स्ट लॉ को कुछ इस प्रकार कहा जा सकता है, सभी दूरियाँ दर्पण के ध्रुव से नापी जाती हैं, पोल से सभी डिस्टेंस मेजर की जाएँगी। तो ये था हमारा फर्स्ट लॉ। अब सेकंड लॉ जानते हैं क्या है। देखिए हमने इस ऑब्जेक्ट को अभी रखा है लेफ्ट हैंड साइड में, यानी कि इस जो मिरर है इसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस के सामने हमने एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। अब बताइए ये इमेज कब बनेगी? बिल्कुल सही कहा आपने, जब इस ऑब्जेक्ट से लाइट रे इंसिडेंट होंगी इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर। कुछ इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से अगर लाइट रे इंसिडेंट करेंगी तभी ये इमेज फॉर्म होगी। तो सेकेंड लॉ के अकॉर्डिंगली जो आपतित किरण की दिशा है, यानी कि जो इसका डायरेक्शन है, इंसिडेंट रे का डायरेक्शन, वो हमेशा पॉजिटिव होता है। हम सरल भाषा में कहें तो हम कह सकते हैं आपतित किरण जिस दिशा की ओर को जा रही है वो दिशा हमेशा धनात्मक होगी। अब देखिए आपतित किरण कहाँ से कहाँ को जा रही है, इस लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड को। तो हम कह सकते हैं, क्योंकि हमारा फर्स्ट लॉ कहता है कि जितनी भी डिस्टेंस है वो मेजर की जाएँगी पोल से, तब हम कहेंगे कि जो इंसिडेंट रे है वो लेफ्ट हैंड साइड से अगर राइट हैंड साइड को जा रही है तो पोल से राइट हैंड साइड की जितनी भी डिस्टेंस होंगी वो होंगी पॉजिटिव। और इसके अपोजिट डायरेक्शन में, इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में जितनी भी मेजरमेंट हम लेंगे वो सब की सब होंगी नेगेटिव। तो सेकेंड लॉ को हम कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। हम कहेंगे आपतित किरण इंसिडेंट रे की दिशा डायरेक्शन में मापी गई दूरियाँ धनात्मक पॉजिटिव व इसके विपरीत डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में मापी गई डिस्टेंस नेगेटिव होती है, जैसा कि इस केस में दिख रहा है।
तो ये तो हो गए दो नियम sign convention के। अब एक जो थर्ड लॉ है sign convention का, उसके अनुसार जो ये प्रिंसिपल एक्सिस है, इस प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर की ओर को, ऊपर की ओर को जितनी भी दूरियाँ होंगी वो होंगी धनात्मक। वो क्या होंगी? धनात्मक दूरियाँ होंगी ऊपर की ओर को। जैसे कि ये ऑब्जेक्ट, तो हम कह सकते हैं ऑब्जेक्ट तो हमेशा हम सीधा ही रखेंगे, तो ऑब्जेक्ट हमेशा धनात्मक होगा। और अगर कोई इमेज नीचे को बन रही है, देखिए प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे को, तो ये नीचे की दूरियाँ ये नापी जाएँगी ऋण में, यानी कि निगेटिव साइन के साथ। तब हम तीसरे लॉ को कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। हम कह सकते हैं मुख्य अक्ष प्रिंसिपल एक्सिस के लंबवत अपवर्ड एंड परपेंडिकुलर की ओर दूरियाँ धनात्मक होती हैं। देखिए ऊपर की ओर की दूरियाँ धनात्मक और डाउनवर्ड परपेंडिकुलर मापी गई दूरियाँ ऋणात्मक यानी कि निगेटिव होती हैं। नीचे को जो दूरियाँ नापी जाएँगी वो निगेटिव है। तो ये तो था sign convention के लिए कुछ इंपॉर्टेंट रूल जो हमें बताते हैं कि इन पॉजिटिव और नेगेटिव साइंस का यूज हम कैसे करें। अब इसके बाद थोड़ा हम और कुछ सिंबल्स के बारे में जान लेते हैं। अगर आप ध्रुव P से लेकर के बिंब ऑब्जेक्ट तक की दूरी को मेजर कर रहे हैं तो उसके लिए जो सिंबल है उसे हम लिखते हैं U। तो हम कह सकते हैं इस केस में U है नेगेटिव। इसके बाद पोल से लेकर के इस इमेज तक के डिस्टेंस को अगर हम मेजर कर रहे हैं तो उसके लिए हम सिंबल लेते हैं V। देखिए इस केस में V भी है नेगेटिव क्योंकि ये इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में है कहीं यहाँ पे। और जो तीसरा हम सिंबल लेते हैं वो लेते हैं ध्रुव से लेकर के, पोल से लेकर के इस फोकस तक के डिस्टेंस को, जिसको हम लिखते हैं F। देखिए यहाँ फोकस तक के डिस्टेंस भी जो उसकी फोकल लेंथ है वो भी है नेगेटिव। तो ये थे तीन इंपॉर्टेंट रूल sign convention के, और ये हैं तीन इंपॉर्टेंट सिंबल्स जिनका यूज हम आने वाले आगे के न्यूमेरिकल्स में भी करेंगे। चलिए अब हम देखते हैं इस मिरर को अभी जो हमने लेफ्ट हैंड साइड में रखा था रिफ्लेक्टिंग सरफेस को, अब हम इसे थोड़ा चेंज करके देखते हैं और इस मिरर के रिफ्लेक्टिंग सरफेस को हम राइट हैंड साइड में करके देखते हैं कुछ इस प्रकार से। तो ये जो तीनों लॉ हैं ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस के डायरेक्शन को चेंज करने पर भी नहीं बदलेंगे, क्योंकि यहां पर हमने जो डायरेक्शंस, जो साइंस लिए हैं वो लिए हैं इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में। अगर डायरेक्शन में है तो पॉजिटिव और इसके अपोजिट डायरेक्शन में है तो नेगेटिव। तो ये तो हम जान गए कि हम साइंस का यूज कैसे करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट बात जो आपने जानी होगी, आपने नोटिस किया होगा कि कॉन्केव मिरर के लिए जो फोकल लेंथ है वो हमेशा नेगेटिव में रह रही है। देखिए यहाँ नेगेटिव है ना, क्यों नेगेटिव में है? क्योंकि इंसिडेंट रे के ये हमेशा नेगेटिव डायरेक्शन में होगी, अपोजिट डायरेक्शन में होगी। हमने अब तक जो ये sign convention पढ़ा, जो हमने sign convention को के रूल्स पढ़े, इनको एक नाम दे दिया जाता है और इसको हम नाम दे देते हैं इस sign convention को Cartesian sign convention, कार्तीय चिन्ह परिपाटी। और ये कार्तीय चिन्ह परिपाटी क्या है? आपने ग्राफ देखी होगी ना, ग्राफ, ग्राफ में आपने देखा होगा ये जो एक्सेस है, जो हॉरिजॉन्टल एक्सेस है, ये है एक्स, और एक वर्टिकल जो एक्सेस है इसको हम मानते हैं ग्राफ में, आपने जानते हैं आप इसको वाई एक्सेस। और आपको ये भी पता होगा बीच का बिंदु होता है, जो सेंटर पॉइंट होता है, हम यहां से सारी दूरियां नापते हैं लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में, या फिर यहां से दूरियां नापते हैं हम अपवर्ड ऊपर को या फिर डाउनवर्ड नीचे को। अब देखिए जो Cartesian sign convention है उसके अनुसार हम ऑब्जेक्ट को हमेशा बाईं ओर रखते हैं। जैसे हमारे देश में हम लेफ्ट हैंड साइड में ही गाड़ियां चलाते हैं, कुछ उसी प्रकार से एक परंपरा बना दी गई है Cartesian sign convention के अकॉर्डिंगली कि हम ऑब्जेक्ट को हमेशा बाईं ओर रखेंगे। तो हम कह सकते हैं पहला जो इंपॉर्टेंट बात हमें याद रखनी है कि Cartesian sign convention, कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार ऑब्जेक्ट को हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में ही रखा जाता है। Cartesian sign convention के अनुसार जो कार्तीय चिन्ह परिपाटी है इसके अनुसार जितनी भी दूरियां पोल से बाईं ओर होंगी वो होंगी ऋणात्मक। ये परंपरा है। जैसे मैंने कहा था ना कि हमारे यहां गाड़ी चलाने की एक परंपरा है कि हम हमेशा रोड में लेफ्ट हैंड साइड में चलेंगे, ठीक उसी प्रकार ऑब्जेक्ट को हम रखेंगे कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार बाईं साइड में, और पोल से जो भी चीजें बाईं ओर होंगी, चाहे वो फोकस हो या फिर ऑब्जेक्ट हो या फिर इमेज बने, वो सब की सब होंगी माइनस में। तो हम कह सकते हैं यहां देखिए, ये दिख रहा है आपको, यह है माइनस साइन, तो हम कहेंगे लेफ्ट हैंड साइड माइनस, बिल्कुल इसके अपोजिट में क्या हो जाएगा फिर, ये हो गया पॉजिटिव। तो हम इसे कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। हम कह सकते हैं ध्रुव पोल के बाईं ओर लेफ्ट हैंड साइड की दूरियां नेगेटिव तथा दाईं ओर राइट हैंड साइड की जितनी दूरियां हैं वो सब की सब पॉजिटिव होंगी।
और Cartesian sign convention के अकॉर्डिंगली जितनी भी दूरियाँ हम इस वाई एक्सिस में ऊपर को नापेंगे, अपवर्ड नापेंगे, वो होंगी पॉजिटिव, वो होंगी पॉजिटिव। देखिए पॉजिटिव हैं। और जितनी भी डिस्टेंस को हम डाउनवर्ड मेजर करेंगे वो सब के सब होंगी नेगेटिव। तो ये देखिए वाई एक्सिस माइनस में, इसे भी हम कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। मुख्य अक्ष के लंबवत अपवर्ड एंड परपेंडिकुलर जितनी भी डिस्टेंस मेजर की जाएँगी वो सब के सब पॉजिटिव होंगी और नीचे की ओर को जितनी भी डिस्टेंस मेजर की जाएँगी वो सब के सब नेगेटिव होंगी। एक ही अंतर है जो हमने अभी तक पढ़ा था उसमें और इस नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी में कि हमने अब तक पढ़ा था कि इंसिडेंट रे का डायरेक्शन हमेशा पॉजिटिव होगा। अगर वो इस लेफ्ट हैंड साइड से इंसिडेंट कर रही है, अगर लेफ्ट हैंड साइड से इंसिडेंट रे फॉल करती है मिरर के रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे, तो दाईं ओर को होगा पॉजिटिव और रिफ्लेक्टिंग सरफेस की अपोजिट डायरेक्शन में होगा नेगेटिव। लेकिन नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी कहती है कि हमें ऑब्जेक्ट को हमेशा बाईं ओर रखना है, जिससे कि हमेशा जो बाईं साइड होगी वो नेगेटिव बनी रहेगी और जो दाईं साइड होगी वो हमेशा पॉजिटिव बनी रहेगी। चलिए अब इन्हें कुछ एग्जाम्पल से समझने का प्रयास करते हैं। तो यह है awatal darpan. देखिए अब इसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस किस ओर को है, लेफ्ट हैंड साइड को। ये ऑब्जेक्ट है जिसकी आपको हाइट दी गई है दो सेंटीमीटर और ये एक इमेज बन रही है जिसकी भी हाइट आपको दी गई है 3.5 सेंटीमीटर की। फिर आपको दिया गया है इस एग्जांपल में ऑब्जेक्ट की distance from the pole, pole से जो ऑब्जेक्ट की दूरी दी गई है वो दी गई है 4.5 सेंटीमीटर। इसके बाद आपको दिया गया पोल से इमेज तक की डिस्टेंस दी गई है 10 सेंटीमीटर। और जो तीसरी आपको बात बताई गई है इस एग्जांपल में वो दिया गया है पोल से फोकस तक के डिस्टेंस 3 सेंटीमीटर। तो चलिए अब हम इनमें साइन लगाने का प्रयास करते हैं। आपको पता है कि इस ऑब्जेक्ट से प्रकाश की किरणें कुछ इस दिशा में चल रही होंगी, तो राइट हैंड साइड तो पॉजिटिव होगी और लेफ्ट हैंड साइड नेगेटिव होगी। और आपने अभी जाना था Cartesian sign convention के अकॉर्डिंग भी जितनी भी चीजें जो बाईं ओर को आपको जितनी भी मेजरमेंट दिए गए हैं ये सब के सब नेगेटिव होंगे। तो हम कह सकते हैं यू, यू मीन्स पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक की जो डिस्टेंस है वो है माइनस फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो बताइए ये जो डिस्टेंस है जिसको हम वी कहते हैं, पोल से लेकर के इमेज तक का डिस्टेंस, ये किसमें होगी? ये भी माइनस टेन सेंटीमीटर।
और इस पोल से लेकर के फोकस तक के डिस्टेंस क्या होगी, किस साइन के साथ होगी, ये होगी माइनस थ्री सेंटीमीटर। देखिए ये है कार्टेशियन रूल के अकॉर्डिंगली, क्योंकि सब की सब जितनी भी हम मेजरमेंट ले रहे हैं वो लेफ्ट हैंड साइड में ही ले रहे हैं, तो सबके सब किसमें आ रही है, माइनस में। और थर्ड लॉ क्या है याद करिए, थर्ड लॉ के अकॉर्डिंगली अगर कोई ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर को रखा हो तो उसके डिस्टेंस को मेजर करते हैं हम, उसकी हाइट को मेजर करते हैं हम पॉजिटिव साइन के साथ। और अगर इमेज बन रही है डाउनवर्ड नीचे की ओर को, तो ये होगा नेगेटिव साइन के साथ। तो हम कह सकते हैं अगर ऑब्जेक्ट को पोल के बाईं ओर रखा जाए तो हम Cartesian sign convention का यूज करते हुए पोल के बाईं ओर नेगेटिव साइंस का यूज करते हैं और राइट हैंड साइड में पॉजिटिव साइन का यूज करते हैं। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी बच्चे इसी को फॉलो कर रहे हो। कुछ बच्चे ये भी तो कह सकते हैं कि नहीं, मैं तो इस ऑब्जेक्ट को राइट हैंड साइड में रख के देखता हूं, क्या ये जो मेजरमेंट हमने ली है, इनमें जो हमने साइंस लगाए हैं, क्या वो तब भी ऐसे ही रहते हैं? तो उन बच्चों के लिए इस एग्जाम्पल को हम चेंज करके, इसके डायरेक्शन को चेंज करके देखते हैं क्या साइंस अब फिर भी इसी प्रकार से रहते हैं या नहीं। तो हम इसके डायरेक्शन को चेंज कर लिया। देखिए अब की बार हमने जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उसके डायरेक्शन को चेंज कर लिया। राइट हैंड साइड में हमने रिफ्लेक्टिंग सरफेस को रख लिया। अब देखिए हमने राइट हैंड साइड में एक वन सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट लिया हुआ है और इस ऑब्जेक्ट की जो अब की बार इमेज बन रही है वो बन रही है रिफ्लेक्टिंग सरफेस के पीछे, यानी कि ये इमेज जो बन रही है ये है वर्चुअल इमेज बन रही है। और ये कितनी हाइट की है इसकी, फोर सेंटीमीटर की। पहली मेजरमेंट जो आपको दी गई है वो दी गई है पोल से ऑब्जेक्ट तक के डिस्टेंस 1.5 सेंटीमीटर। जो सेकंड मेजरमेंट आपको दी गई है वो दी गई है पोल से इमेज तक के डिस्टेंस 4.5 सेंटीमीटर। और इसके बाद जो आपको दी गई है एक मेजरमेंट पोल से लेकर के फोकस तक के डिस्टेंस 3 सेंटीमीटर। चलिए अब इनमें हम चिन्हों को लगा के देखते हैं। तो बताइए ये जो डिस्टेंस है पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक के डिस्टेंस 1.5 सेंटीमीटर, इसके आगे कौन सा साइन लगेगा, सोचिए और याद करिए हमने क्या एक रूल पढ़ा था कि इंसिडेंट रे का डायरेक्शन पॉजिटिव होगा। देखिए इस ऑब्जेक्ट से इंसिडेंट रे कुछ इस प्रकार से जाएंगी और वो पोल से आगे को ये जो डिस्टेंस है ये हो जाएगी पॉजिटिव, और इस इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में ये होगा नेगेटिव। तो हम कह सकते हैं यू पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक की जो डिस्टेंस है 1.5 सेंटीमीटर वो होगी नेगेटिव।
इसके बाद आप ये बताइए, पोल से लेकर के इस इमेज तक के जो डिस्टेंस है 4.5 सेंटीमीटर, इसमें कौन सा साइन लगाएंगे आप? सही कहा आपने, क्योंकि ये इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में बन रहा, बन रही है इमेज, तो इसलिए हम इसमें लगाएंगे पॉजिटिव साइन। तो v हो गया हमारा प्लस 4.5 सेंटीमीटर। अब एक मेजरमेंट और बच गई आपके पास, जो है पोल से लेकर के फोकस तक के डिस्टेंस, क्योंकि आपको पता है कि कॉन्केव मिरर के लिए तो फोकस हमेशा माइनस में ही होगा, और दूसरी बात क्योंकि फोकस हमेशा इंसिडेंट रे के कहाँ है, देखिए अपोजिट डायरेक्शन में, तो ये मेजरमेंट भी जो एफ है वो भी माइनस में होगी और वो होगी माइनस थ्री सेंटीमीटर। तो हम कह सकते हैं यदि हम डायरेक्शन को बदल दें तो हमने यूज किया है इंसिडेंट रे के डायरेक्शन का, और इंसिडेंट रे के डायरेक्शन के अकॉर्डिंगली ही हमने साइन को लगाया है। जिस डायरेक्शन में इंसिडेंट रे जा रही थी उस डायरेक्शन में हमने पॉजिटिव साइन लगाया और उसकी अपोजिट डायरेक्शन में हमने लगाया नेगेटिव साइन। लेकिन देखिए अभी भी हमारे पास दो मेजरमेंट्स और बच गई हैं यहाँ पर। एक हाइट बची है हमारी 1 सेंटीमीटर जो हमें दी थी ऑब्जेक्ट की हाइट। अब बताइए इसमें कौन सा साइन लगेगा? ठीक आंसर है आपका, क्योंकि ये अपवर्ड है, ये प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर को है, तो ये साइन लग जाएगा यहां पॉजिटिव साइन। और यहां भी देखिए आप, ये जो इमेज बन रही है ये भी अपवर्ड बन रही है, तो इसमें साइन लग गया पॉजिटिव 4 सेंटीमीटर। इससे हम एक बात और सीख गए, अगर इमेज वर्चुअल बने तो वो हमेशा पॉजिटिव होगी, उसकी जो डिस्टेंस होगी पोल से वो हमेशा पॉजिटिव होगी, और उसकी जो हाइट होगी वो भी हमेशा, अगर वो ऊपर को बन रही है तो वो हमेशा पॉजिटिव में होगी। तो इस एग्जाम्पल में इन साइन का यूज करके, जो चिन्ह है इनका यूज करके हम कह सकते हैं कि यदि ऑब्जेक्ट को पोल के दाईं ओर रखा जाए, जैसा इस एग्जाम्पल में था, तो इंसिडेंट रे आपतित किरण की दिशा के अनुसार पोल के बाईं ओर धनात्मक यानी कि पॉजिटिव तथा आपतित किरण इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में ऋणात्मक यानी कि नेगेटिव चिन्ह का यूज करते हैं। तो जितनी भी हम डायरेक्शंस लेंगे इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में, जितने भी मेजरमेंट लेंगे हम इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में, वो सब की सब ऋणात्मक होंगी यानी कि वो नेगेटिव होंगे। तो ये बात तो थी awatal darpan के लिए, कॉन्केव मिरर के लिए। अब जानते हैं क्या कॉन्वेक्स मिरर में भी, क्या उत्तल दर्पण में भी sign convention को इसी प्रकार से यूज करते हैं। ये है प्रिंसिपल एक्सिस और ये है हमारा कॉन्वेक्स मिरर। क्यों है देखिए कॉन्वेक्स मिरर, क्योंकि इसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस बाहर की ओर को उठी हुई है।
ये इस कॉन्वेक्स मिरर का पोल, और आपको पता है कॉन्वेक्स मिरर के लिए उसका जो फोकस होता है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस के पीछे को है। तो ये हम कह सकते हैं इसकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस कॉन्वेक्स मिरर की अभी है लेफ्ट हैंड साइड में, और रिफ्लेक्टिंग सरफेस के पीछे जो अभी जहां आपको फोकस दिख रहा है वो है इसके राइट हैंड साइड में। अब देखिए हम इसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ठीक आगे यानी कि अभी लेफ्ट हैंड साइड में एक ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं। तो आपको पता है sign convention के अकॉर्डिंगली इंसिडेंट रे का डायरेक्शन पॉजिटिव होगा। देखिए किस डायरेक्शन को अब इस इंसिडेंट रे फॉल कर रही है, लेफ्ट हैंड से और राइट हैंड को। तो हम कह सकते हैं पोल से राइट हैंड साइड की जितनी भी डायरेक्शंस होंगी वो सब की सब होंगी पॉजिटिव। जैसे कि ये अभी जो इमेज बनी है ये जो डायरेक्शन में बनी है ये इमेज होगी पॉजिटिव डायरेक्शन में, और इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में जो मेजरमेंट होंगी वो होगी नेगेटिव। जैसे कि अभी यहां पर कोई एक ऑब्जेक्ट है, पोल से इसकी जो डिस्टेंस होगी वो होगी नेगेटिव। अब इसको एक बार हम कंपेयर करके देख लेते हैं कॉन्केव मिरर के साथ। देखिए यह है कॉन्केव मिरर के लिए sign convention. तो आपने देखा था कॉन्केव मिरर के लिए यदि हम लेफ्ट हैंड साइड में किसी ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं और उनसे उससे इंसिडेंट रे फॉल करती है उसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे, तो राइट हैंड साइड में जो भी मेजरमेंट आएंगी वो पॉजिटिव आएंगी और इस इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में जितनी मेजरमेंट होंगी वो सबकी सब नेगेटिव होंगी। और ये कार्टेशियन रूल के अकॉर्डिंग भी बिल्कुल ऐसा ही होगा कि हम ऑब्जेक्ट को लेफ्ट हैंड साइड में प्लेस करेंगे तो सारी जो मेजरमेंट लेफ्ट हैंड साइड के लेंगे वो सबकी सब नेगेटिव होंगी। देखिए यहां भी कॉन्वेक्स मिरर में भी ठीक वैसा ही है, हमने ऑब्जेक्ट को लेफ्ट हैंड साइड में लिया है तो ये लेफ्ट हैंड साइड की मेजरमेंट माइनस में आ रही है और राइट हैंड साइड की पॉजिटिव में आ रही है। बस एक जो डिफरेंस आपको इन दोनों में दिखेगा वो ये दिखेगा कि कॉन्केव मिरर का जो फोकस है वो हमेशा क्या है, नेगेटिव। और क्यों है? क्योंकि ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस के आगे को है, या हम कहें इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में, जबकि कॉन्वेक्स मिरर का जो फोकस है वो है पॉजिटिव। और ये क्यों है पॉजिटिव? क्योंकि ये इंसिडेंट रे के सेम डायरेक्शन में है। ये एक डिफरेंस है इन दोनों के प्रिंसिपल फोकस के लिए। अब देखिए sign convention के अकॉर्डिंगली आपको पता है कि ये जो एक्सेस है हॉरिजॉन्टल एक्सेस और एक है वर्टिकल एक्सेस। जो हॉरिजॉन्टल एक्सेस है ये होगी माइनस में, बिल्कुल देखिए आप पहले भी आप पढ़ चुके हैं इसको कॉन्केव मिरर के केस में। और पोल से जो राइट हैंड साइड की डायरेक्शन है वो होंगी प्लस में। ठीक ऐसे ही पोल से अपवर्ड जितनी भी हम मेजरमेंट लेंगे वो होंगी पॉजिटिव और पोल से डाउनवर्ड जितनी भी मेजरमेंट लेंगे वो होंगी नेगेटिव। तो हम कह सकते हैं कि sign convention दोनों के लिए ही, दोनों मिरर्स चाहे वो कॉन्केव हो या फिर कॉन्वेक्स हो, सेम है।
तो चलिए इसको भी हम कुछ एग्जाम्पल से और क्लियर कर लेते हैं। तो ये हमने एक ड्रॉ कर लिया है कॉन्वेक्स मिरर। ये है इसकी लेफ्ट हैंड साइड और ये है इसकी राइट हैंड साइड। इस समय लेफ्ट हैंड साइड की ओर को इसकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। तो हम ऑब्जेक्ट को भी लेफ्ट हैंड साइड में रखेंगे। तो हमने एक ऑब्जेक्ट रख लिया है, थ्री सेंटीमीटर हाइट वाला एक ऑब्जेक्ट रख लिया हमने लेफ्ट हैंड साइड में। और जो डिस्टेंस आपको दी गई है पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक की, वो है 7.5 सेंटीमीटर। इसके बाद जब हमने ऑब्जेक्ट को इस लेफ्ट हैंड साइड में 7.5 सेंटीमीटर पर प्लेस किया तो इसकी एक इमेज बनती है जो बन रही है 1 सेंटीमीटर हाइट वाली और राइट हैंड साइड में, जिसके डिस्टेंस पोल से लेकर के इस इमेज तक के डिस्टेंस है 2.5 सेंटीमीटर। और इसके बाद की जो डिस्टेंस आपको दी गई है वो है पोल से लेकर के इस फोकस तक के डिस्टेंस जो कि 6 सेंटीमीटर है। तो चलिए sign convention के अनुसार इनमें फटाफट से हम साइंस लगा के देखते हैं। आपको पता है Cartesian sign convention के अकॉर्डिंगली जितनी भी मेजरमेंट हम लेफ्ट हैंड साइड में लेंगे वो सब की सब होंगी नेगेटिव। तो हम कह सकते हैं पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक की जो डिस्टेंस है u minus seven point five centimetre होगा। तो ये 7.5 सेंटीमीटर किसमें है? माइनस में। अब पोल से लेकर के जो इमेज तक की डिस्टेंस है, क्योंकि ये राइट हैंड साइड में है और कार्टेशियन रूल के अकॉर्डिंगली जितनी भी हम मेजरमेंट राइट में लेंगे वो होंगी पॉजिटिव। तो ये हो गया प्लस 2.5 सेंटीमीटर। तो हम कहेंगे v है इसके लिए प्लस 2.5 सेंटीमीटर। अब आप बताइए कि जो डिस्टेंस है पोल से लेकर के फोकस तक की 6 सेंटीमीटर, इसमें आप कौन सा साइन लगाएंगे? बिल्कुल ठीक कहा आपने, इसमें भी हम लगाएंगे पॉजिटिव साइन, क्योंकि ये है राइट हैंड साइड में। अब भी, अब देखिए हमारे पास दो मेजरमेंट और बच गई हैं। एक बच गई है हमारे पास इस ऑब्जेक्ट की हाइट 3 सेंटीमीटर और एक बच गई है हमारी इस इमेज की हाइट 1 सेंटीमीटर। आपको पता है Cartesian sign convention के अनुसार प्रिंसिपल एक्सिस के अपवर्ड ली गई जो मेजरमेंट है वो होंगी पॉजिटिव। तो हम कहेंगे कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये है पॉजिटिव, और देखिए ये इमेज भी अपवर्ड है तो ये भी है पॉजिटिव। और एक बात अगर आपको याद है तो मैंने कहा था जितनी भी इमेज वर्चुअल बनेंगी वो सब की सब होंगी पॉजिटिव, है ना, पॉजिटिव, और उनकी जो डिस्टेंस होगी वो भी होगी पॉजिटिव में। तो हमने क्या सीखा इस कॉन्वेक्स मिरर के लिए? हमने सीखा अगर ऑब्जेक्ट को पोल के लेफ्ट हैंड साइड में रख दें, यहाँ देखिए बाईं ओर रखा आपने, लेफ्ट हैंड साइड में रखा जाए तो Cartesian sign convention को प्रयोग करते हुए पोल के बाईं ओर की दूरियां हम ऋणात्मक लेंगे, नेगेटिव लेंगे, और राइट हैंड साइड की जो डिस्टेंस है उनको हम मेजर करेंगे पॉजिटिव के साथ, उनको हम लगाएंगे, उनमें लगाएंगे हम चिन्ह धन का। तो ये था sign convention. आज आपने क्या सीखा? तो हमने सीखा, हमने आज सीखा दर्पण से दूरियां नापने के लिए पॉजिटिव तथा नेगेटिव साइन का प्रयोग करना ही sign convention चिन्ह परिपाटी है। दूसरी बात, दर्पण से सभी दूरियां दर्पण के ध्रुव पोल से नापी जाती हैं। अगला, आपतित किरण इंसिडेंट रे की दिशा में मापी गई दूरियां पॉजिटिव धनात्मक व इसके विपरीत अपोजिट डायरेक्शन में मापी गई दूरियां ऋणात्मक नेगेटिव होती हैं। नेक्स्ट जो हमने जाना, कार्तीय चिन्ह परिपाटी Cartesian sign convention के अनुसार बिंब ऑब्जेक्ट हमेशा दर्पण के मिरर के लेफ्ट हैंड साइड में रखा जाता है। Cartesian sign convention के अनुसार पोल के बाईं ओर लेफ्ट हैंड साइड की दूरियां ऋणात्मक नेगेटिव तथा राइट हैंड साइड की दूरियां धनात्मक मापी जाती हैं। अगली बात जो हमने जानी, मुख्य अक्ष प्रिंसिपल एक्सिस के लंबवत ऊपर को अपवर्ड मेजरमेंट जो भी ली जाएंगी वो धनात्मक होंगी तथा नीचे की ओर को मापी गई दूरियां डाउनवर्ड मेजरमेंट जितनी भी होंगी वो ऋणात्मक नेगेटिव होंगी। अगली बात जो हमने जानी, उत्तल दर्पण के लिए कॉन्वेक्स मिरर की फोकस दूरी हमेशा पॉजिटिव होगी, धनात्मक होगी, जबकि awatal darpan कॉन्केव मिरर की जो फोकस दूरी होगी वो ऋणात्मक या फिर नेगेटिव होगी। और एक जो इंपॉर्टेंट बात हमने समझी, वास्तविक प्रतिबिंब जितने भी रियल इमेजेस होंगी उनकी दूरी नेगेटिव होगी और आभासी प्रतिबिंब वर्चुअल इमेज की दूरी धनात्मक होगी। तो ये सब कुछ आज हमने सीखा। आज के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए जो आपने करने हैं। आपने क्या सीखा? तो आपने आज जो पहला क्वेश्चन करना है वो है धनात्मक पॉजिटिव फोकस दूरी वाला दर्पण, एक मिरर दिया आपको जिसकी फोकस दूरी पॉजिटिव है, किस प्रकार का goliy darpan होगा? spherical mirror वो किस प्रकार का होगा जिसकी फोकस दूरी पॉजिटिव है। दूस-, दूसरा क्वेश्चन है आपके लिए, एक ऑब्जेक्ट दिया है आपको 2 सेंटीमीटर हाइट वाला और वो एक इमेज फॉर्म करता है जिसकी हाइट है 5 सेंटीमीटर। तो दर्पण के लिए दी गई निम्न दूरियों के आधार पर चिन्ह परिपाटी sign convention के अनुसार इसका एक रे डायग्राम बनाना है आपने। उसमें आपको जो दिया है, दिया है आपको u minus two centimetre, v plus two centimetre, f minus four centimetre. और थर्ड और लास्ट क्वेश्चन आपने करना है, कार्तीय चिन्ह परिपाटी Cartesian sign convention क्या है, awatal darpan कॉन्केव मिरर से एक रे डायग्राम की हेल्प से आपने इसे समझाना है। Thank you बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।